अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम बनाएंगे Pune Ka Garam Masala Naptol Ke Sath में ये garam masala आज हमें बनाने वाले हैं। और खाने में एक चम्मच आप ये garam masala इस्तेमाल कर लोगे ना तो खाना जो है खुशबूदार टेस्टी बन जाता है। चलिए फिर बिस्मिल्लाह करके हम स्टार्ट कर लेते हैं recipe. सबसे पहले यहाँ पे देखिए मैंने एक कटोरी में मैंने देखिए त्रिफला 25 ग्राम ले ली हूँ। नाप तोल के साथ में हमें garam masala बनाना है। lavang ले लेंगे 25 ग्राम, हरी इलायची ले लेंगे 20 ग्राम। मैं 20 ही ग्राम का इस्तेमाल कर रही हूँ हरी इलायची का। इसमें काफ़ी खुशबू होती है करके मैं इसमें 20 ग्राम इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो इसे 25 ग्राम भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर इस तरह का masala बनाना हो ना तो आप इसे 20 ही ग्राम इस्तेमाल कीजिएगा हरी इलायची का। फिर इसमें डाल देंगे हम अक्खा खड़ा धनिया, ये भी मैं 20 ग्राम इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि जब भी मैं खाना बनाती हूँ ना तो उसमें मैं धनिया powder का इस्तेमाल करती हूँ, तो इसलिए मैं इतना ही इस्तेमाल कर रही हूँ। काफ़ी लोग इसमें धनिया ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं पर मैं इतना ही इस्तेमाल कर रही हूँ। आपको ज़्यादा इस्तेमाल करना है तो आप ज़्यादा भी इस्तेमाल कर सकते हो। फिर इसमें डाल देंगे हम दगड़ी फूल 25 ग्राम। इतने मैंने मसाले ले ली हूँ और भी हम इसमें मसाले लेने वाले हैं, ये भी साइड में रख लेंगे। दूसरे मसाले ले लेंगे अभी हम जैविंत्री 25 ग्राम, स्टार ले लेंगे, इसे चक्री फूल भी कहते हैं, ये भी मैंने 25 ग्राम ले ली हूँ। दालचीनी ले लेंगे 25 ग्राम, बड़ी शेप ले लेंगे हम, 4 चम्मच मैंने इस्तेमाल करी हूँ। ये भी काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है पर मैं 4 ही चम्मच का इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि इसमें भी काफ़ी खुशबू होती है। शाह जीरा ले लेंगे हम 4 चम्मच, ज़ीरा ले लेंगे 4 चम्मच। मैं खाने में ज़ीरा powder का इस्तेमाल करती हूँ करके ज़ीरा इस्तेमाल मैं कम कर रही हूँ, अगर आप चाहे तो ज़ीरा ज़्यादा इस्तेमाल कर सकते हो इसमें। अभी ये सब मसाले ले ली हूँ मैंने और भी हम इसमें और मसाले ऐड करेंगे। यहाँ पे देखिए मैंने काली मिरी का ज़्यादा इस्तेमाल करी हूँ, 50 ग्राम ले ली हूँ, ये आपको इसमें ज़्यादा इस्तेमाल करना है। बड़ी इलायची ले लेंगे 50 ग्राम, ये दोनों मैंने 50-50 ग्राम ले ली हूँ। देखिए इतने मसाले, तो यहाँ पे देखिए मैंने सारे देखिए इतने मसाले मैंने इसमें इस्तेमाल कर रही हूँ। तो फिर से मैं आपको बता देती हूँ मैंने कितना कितना इसमें इस्तेमाल करी हूँ। हरी इलायची ले ली हूँ मैंने 20 ग्राम, दगड़ी फूल ले ली हूँ 25 ग्राम, शाह जीरा ले ली हूँ मैंने, जीरा ले ली हूँ 4 चम्मच, शाह जीरा ले लेना 4 चम्मच, बड़ी शेप ले लेंगे 4 चम्मच, त्रिफला ले लेंगे 25 ग्राम, lavang ले लेंगे 25 ग्राम, काली मिरी 50 ग्राम, स्टार ले लेंगे 25 ग्राम, बड़ी इलायची ले लेंगे हम 50 ग्राम, अक्खा धनिया ले ली हूँ मैंने 20 ग्राम, जैवंत्री 25 ग्राम, दालचीनी 25 ग्राम। ये सब मसाले अभी हमने ले लिए हैं। अभी हम इसे भून के ले लेंगे। इसका भुनने का भी एक तरीका है। यहाँ पे देखिए पैन ले लेना है हमें। पैन में पहले सबसे पहले हम इसमें डाल देंगे ज़ीरा, फिर शाह जीरा डाल देंगे।
और बड़ी शेप डाल देंगे। ये तीनों को पहले हम स्टार्ट में भून के ले लेंगे। गैस जो है ना एकदम स्लो रख के हमें थोड़ा भुनना है, एकदम फास्ट गैस पे इसे बिल्कुल भी नहीं भुनना है। तो देखिए मैंने इतना इसे भून के ले ली हूँ, थोड़ा सा हम इसे गर्म कर ले, इतना हम इसे भून के ले लेंगे। फिर से हम इसमें अखे खड़े धने डाल देंगे, दगड़ी फूल डाल देंगे, ये भी भून के ले लेंगे। इन्हें भी भुनने ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, इसलिए मैं एक साथ इन्हें भून के ले ले रही हूँ। तो देखिए मैंने इसे इतना ही भुनने के बाद में इसे निकाल के ले लेना है। फिर हरी इलायची डाल देंगे, त्रिफला डाल देंगे, इसमें lavang डाल देंगे, स्टार डाल देंगे, दालचीनी के मैं टुकड़े करके डाल दे रही हूँ ताकि हमें पीसने में आसानी हो जाएगी इससे। और ये सब अभी भून के ले लेना है। ये एक ही साथ इसे डाल के इसे पीस के ले लेना है। जिस तरह मैं भून रही हूँ उसी तरह से मसालों को भून के ले लेना है। तो मसाले जो है ना अच्छे से भून के हो जाते हैं और बिल्कुल भी masala में जलाना नहीं है। इतना ही masala देखिए मैंने इसे भून के ले ली हूँ। इससे ज़रा क्रिस्पी भी हो जाते हैं और खुशबूदार भी हो जाते हैं जब हम इसी तरह से इसे भून के ले लेते हैं। तो ज़्यादा भुनने की वजह से हमारा जो masala है ना काला हो जाता है, तो इसलिए ज़्यादा नहीं भुनना है इसे हमें। फिर काली मिरी डाल देंगे इस टाइम पे और बड़ी इलायची जो हमने 50-50 ग्राम जो लिए थे ना, तो वो इस टाइम पे हमें डाल के इसे भून के ले लेना है। अच्छे से भी हम इस तरह से इसे भून के ले लेंगे। फिर ये देखिए इसमें एक प्लेट में इसे डाल देना है इस तरह से। फिर लास्ट में हम जयवंत्री इसे भी भून लेंगे। मैंने स्लो गैस पे सारे मसाले को भून के ले ली हूँ, बिल्कुल भी फास्ट गैस पे इसे भुनना नहीं है, इसी तरह से स्लो गैस पे इसे भून के ले लेना है। तो सारे देखिए मैंने अखे खड़े मसाले मैंने भून के ले ली हूँ। अभी हम इसे इस तरह से मिक्स करके ले लेना है अच्छे से। मिक्स करने के बाद में अभी हम इसे एक बड़े से बर्तन में निकाल के ले लेंगे, यानी परात में मैंने इसे निकाल के ले ली हूँ। थक के हमें इसे ठंडा करके ले लेना है। मुझे पंद्रह मिनट के लिए मैं इसे ठंडा करके ले लूँ ले लूँगी। ठंडा करने के बाद में ही हम इसे पीस के ले लेना है। अगर आप चाहे तो इसमें तेज़ पत्ते का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर मैंने नहीं इस्तेमाल करी हूँ। आप चाहे तो इसे इस्तेमाल करके ले लीजिएगा। तो देखिए मैंने इसे ठंडा करके ले ली हूँ। पंद्रह मिनट के बाद में ही फिर हम इसे mixer के जार में ऐड करके ले लेना। अच्छा ठंडा करके ले लीजिएगा, बिल्कुल भी गर्म में इसे पीसना नहीं है। तो देखिए मैंने इसे mixer के जार में इसे भी पीस के ले लेने वाली हूँ। बारी बारी से हम इसे अच्छे से पीस के ले लेंगे, एकदम फाइन powder इसका बना के ले लेना है हमें।
तो माशाल्लाह देखिए मैंने इसका एकदम powder, फाइन powder बना के ले ली हूँ। इसी तरह से हमें इसे बना के ले लेना है। अभी हम चम्मच की मदद से इस तरह से इसे ठंडा करके ले लेंगे। इसे भी हम पाँच से दस मिनट के लिए इसे इसी तरह से इसे ठंडा करके रख लेना है। आप इसे कांच की बरनी में या आपके पास में जो बरनी हो उसमें भी आप इसे रख के आप इसे साल दो साल भी इस्तेमाल करोगे ना तो बिल्कुल भी garam masala ये ख़राब नहीं होगा। बिल्कुल भी इसमें पानी ना लगे, इसका हमें ध्यान रखना है। पानी नहीं लगेगा ना तो ये garam masala साल दो साल अच्छे से टिक जाएगा। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और ये masala ज़रूर बनाइएगा। माशाल्लाह आपका खाना जो है ना टेस्टी और खुशबूदार बनेगा। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलती हूँ अगले वीडियो में अगले recipe के साथ में। अल्लाह हाफिज़।